हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाने जा रहे हैं आलू मटर की सब्ज़ी। इसके लिए हमें चाहिए आलू, मटर, एक प्याज, एक टमाटर कटा हुआ, ये हमारे पास अदरक, लहसुन और प्याज का पेस्ट, आधा कटोरी, ये हमारे पास पिसी मिर्च, दो चम्मच, ये हमारे पास हल्दी, एक चम्मच, मिर्च, एक चम्मच, नमक, डेढ़ चम्मच के करीब। ये अपने आप स्वाद अनुसार भी नमक डाल सकते हैं। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं सब्ज़ी। फ्रेंड्स, आज हम बनाने जा रहे हैं आलू मटर की सब्ज़ी। इसके लिए हमने एक कढ़ाई ली है, उसमें हमने तेल गरम कर दिया है और तेल गरम करने के बाद इसमें हम डालिए प्याज। और ये प्याज हमारी हल्की सी ब्राउन होने लग गई है, हम इसको चला लेंगे। और हम इसमें अदरक, लहसुन, प्याज का पेस्ट डालेंगे। हम इस पेस्ट को हम थोड़ी देर के लिए भुनने देंगे। देखिए, अभी हमारा मसाला भुन के तैयार हो गया है। देखिए, मैं आपको दिखा देती हूँ। अभी हमारा मसाला भुन के तैयार हो गया है। ये देखिए, अब हम इसमें डालेंगे लाल मिर्च। डालेंगे लाल मिर्च एक चम्मच, हल्दी एक चम्मच, नमक डेढ़ चम्मच। इन सबको मिला देंगे। अब इसमें डाल देंगे हम दो चम्मच पिसी हुई लाल मिर्च। हम इसको मिक्स कर देंगे। हम इसमें डालेंगे हम एक कटा हुआ टमाटर। हम इसको भी मिक्स कर देंगे। देखिए, अच्छे से मिक्स कर दो। अब इसमें डालेंगे एक टिफिन मटर। मटर को भी अच्छे से मिक्स कर देंगे।
चलो इसे भी लो और क्या मसाला।
हम इसमें डाल देंगे आलू। हम इसको थोड़ा मिक्स कर देंगे ताकि हमारे आलू मटर अच्छे से मसाले में मिक्स हो जाए। हम इसमें थोड़ा सा पानी मिक्स कर देंगे, आधा गिलास के करीब, और इसको चला देंगे। और इसको थोड़ी देर के लिए ढक देंगे। थोड़े सी गैस का फ्लेम लो कर देंगे ताकि हमारी हमारी सब्ज़ी लो फ्लेम पे अच्छे से बन जाए। देखिए फ्रेंड्स, अब ये हमारे आलू मटर मसाले के साथ भुन चुके हैं और ये पक भी चुके हैं। देखिए, आपको दिखा देती हूँ। ये देखिए ये देखिए, अब इसमें डालेंगे हम दो गिलास पानी। दो गिलास पानी हम इसमें डाल देंगे और हम इसको मिक्स कर देंगे। अब हम पाँच मिनट, दस मिनट के लिए सब्ज़ी को पकाएँगे। अब देखिए हमारी सब्ज़ी दस मिनट के बाद बन के तैयार हो चुकी है। हम इसमें डाल देंगे कटा हुआ हरा धनिया। और हमारी सब्ज़ी बन के तैयार हो चुकी है।
देखिए फ्रेंड्स, अब हमारी सब्ज़ी बनके तैयार हो गई है और देखिए दिखने में ये कितनी कलरफुल लग रही है और कितनी अच्छी लग रही है बनने के बाद में ये। Thanks for watching. Like, subscribe, comment and share.